जिस सांप को देखकर एक अच्छे खासे आदमी की हालत खराब हो जाती है, उस सांप से यदि किसी ऐसे बच्चे का पाला पड़ जाए जिसको ये पता भी नहीं है कि ये बहुत खतरनाक है और बच्चा उस सांप को खिलौना समझकर खेलने लग जाए, उसको हाथ से पकड़े और फिर जैसे बच्चे अपने और खिलौनों को अपने मुंह में डाल लेते हैं, वैसे ही उस सांप को भी बच्चा अगर अपने मुंह में डालने लग जाए तो क्या होगा, आप कल्पना कर सकते हैं क्या? नहीं ना। जिस चीज की कल्पना करने तक से आपकी हालत खराब हो जा रही है और जिस चीज के बारे में सोचकर आपको डर लग रहा है, ऐसी कहानी हो चुकी है। और ये कहानी कहीं और नहीं बल्कि बिहार में घटित हुई है। जब हम आपको पूरी कहानी सुनाएंगे तो आप अपने दांतों तले उंगली दबा लेंगे, क्योंकि एक छोटा सा बच्चा जिसकी उम्र महज एक वर्ष है, खेलते खेलते एक सांप को पकड़ लेता है और फिर सीधे अपने मुंह में डाल लेता है। अब पूरी कहानी क्या है, आगे उस बच्चे के साथ क्या होता है, हम आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। कुछ दिनों पहले सोशल मीडिया पर नालंदा के एक आदमी की खबर खूब वायरल हो रही थी, जिसमें उस आदमी को एक सांप दो बार काट लेता है तो वो आदमी सांप को तीन बार काट लेता है और आदमी सही सलामत रहता है, लेकिन सांप तुरंत ढेर हो जाता है। अब वो खबर इतना ज्यादा वायरल हुआ था कि लोग खूब चाव से उसकी कहानी सुन और पढ़ रहे थे, और ऐसा इसलिए भी था क्योंकि शायद किसी ने यह सोचा भी नहीं था कि एक आदमी भी कभी सांप को काट सकता है। और ठीक उसी तरह की एक और खबर आजकल सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें फर्क बस इतना है कि उसमें एक जवान आदमी होता है और इस खबर में सांप से खेलने वाला एक बच्चा। बिहार के Gaya जिले में एक बच्चा जिसकी उम्र मात्र एक वर्ष है, अपने छत पर खेल रहा था। वो उस समय छत पर अकेला था और तभी एक सांप रेंगते हुए उस बच्चे के पास पहुंच जाता है और वो मासूम बच्चा उसे खिलौना समझकर पकड़ लेता है और खेलने लगता है। अब खेल खेल में बच्चा जो है कई बार उस सांप को अपने मुंह में डालता है और चबा देता है। बच्चा बिल्कुल ठीक है, लेकिन सांप जो है वो मौके पर ही ढेर हो जाता है। अब ये जानकर लोगों को बड़ी हैरानी हो रही है और इस कारण से ये खबर आजकल चर्चा का विषय बना हुआ है। जानकारी के मुताबिक ये घटना बीते 17 अगस्त की है। Gaya जिले के फतेहपुर थाना इलाके के जमुहार गांव में रहने वाले राकेश कुमार के एक साल के बेटे रियांश ने खेल खेल में एक सांप को मार दिया। जब इसकी जानकारी परिवार वालों को हुई तो परिवार वाले आनन फानन में बच्चे को लेकर अस्पताल पहुंचे। डॉक्टर ने बच्चे को देखा और फिर जांच के बाद कहा कि डरने की कोई बात नहीं है, बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है। अब बच्चे के परिवार वाले डॉक्टर की बात से हैरान हो गए। उन्हें ये बात हजम ही नहीं हुई फिर जब डॉक्टर ने ढेर हो चुके उस सांप को देखा तो बताया कि वो सांप जहरीला नहीं था और इसके बाद उस बच्चे के परिवार की जान में जान आई। डॉक्टर ने बताया कि बारिश के दिनों में यह सांप अक्सर देखने को मिलता है और कुछ सांप जो होते हैं वो जहरीले होते हैं, लेकिन जिसके साथ बच्चा खेल रहा था वो बिल्कुल भी जहरीला नहीं था और इस कारण से रियांश को किसी तरह का नुकसान नहीं हुआ। अब आप इस खबर को लेकर के क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और ये भी बताइएगा कि जिस तरीके से बिहार में लगातार सांपों को काट लिया जा रहा है, हमको लगने लगा है कि Bihar is not safe for snakes. इस पर आप अपनी राय रखिएगा और कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा। बाकी देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।